Hi guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आप लोगों से शेयर करूंगी मेरी मैरिज का फुल वीडियो और आप लोगों को बताती जाऊंगी कि सारे रस्म क्यों किया जाता है और और ओडिया में क्या क्या सब रस्म होता है मैरिज में। बहुत सारे लोगों का रिक्वेस्ट था कि दी शॉर्ट वीडियो तो डाल दिए, पूरा वीडियो क्यों नहीं डाले, तो मैं इसीलिए फिर से पूरा वीडियो डाल रही हूँ और आप लोगों को बताती जाऊँगी कि ये रस्म क्यों होता है और ओडिया में क्या क्या सब रस्म होता है। तो आप लोग वीडियो एंजॉय कीजिए, मैं बीच बीच में आप लोगों से बात करके बताती जाऊंगी रस्म के बारे में। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना फ्रेंड्स के साथ, और चैनल में अगर नए हो subscribe करना। तो चलिए फ्रेंड्स, एंजॉय कीजिए वीडियो को और नेक्स्ट पार्ट के लिए स्टे ट्यून्ड।
तो फ्रेंड्स ये है मंगनी, जो कि हमारे ना उड़िया में शादी से फिफ्टीन डेज़ पहले होता है और इसमें ही इसी दिन से ही हम लोग लोगों को इनविटेशन देना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इनविटेशन मामा जी को जाता है, फिर जाके जहाँ पे जाता है, और ये पूजा होने के बाद ही इनविटेशन देते हैं। और इसी दिन से ही मतलब हमारे उड़िया में लड़की को सिंदूर और सांखा पहनाया जाता है और उसके बाद से वो पहनी पहनती है। सब में क्या होता है कि सात जन आ, मतलब औरत, सात जन औरत इसको ना जो गुआ वगैरह सिंदूर वगैरह को पूजा करते हैं। पूजा करने के बाद जिस लड़की का या लड़का का शादी होता है उसको भी मतलब दिया लगा के उसको बंदाया, हमारा हमारा बोलता है बं, बंदाया जाता है, मतलब बंदाना करते हैं। उसके बाद ही उसको सिंदूर कांच वगैरह लगा देते हैं और सात जन या पांच जन ऐसे कुछ औरत लोग पूजा करते हैं। तो ये रस्म आप लोगों का है कि नहीं मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, और आप लोगों का ये वाला रस्म आपको कैसा लगा। पीछे में हम हमारा जो गाय है वो दिख रहा है और <laughs> मुझे देखो, मुझे बहुत ही ज़्यादा शर्म आ रहा था ये सब होते टाइम। पता नहीं ये सब रस्म किसी ने मतलब क्यों करते हैं मुझे पता नहीं। तो ये सारे पिक्स है मेरी mehendi के पिक्स, जो कि खास आपके जीजू को देने के लिए ही मैं उठाई थी, क्योंकि हमारे उड़िया में ना mehendi संगीत ये सब रस्म नहीं होता है। अब सब फैशन के लिए कर रहे हैं, लेकिन मैं नहीं चाहती थी। मैं मेरी उड़िया के जो भी रस्म है, जो भी कल्चर है, उसको ही लेके करना चाहती थी। और ये सारे फ़ोटो मेरे हस्बैंड को देने के लिए ही खास मैं उठाई थी। Mehendi कैसा है मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। और एक मज़े की बात बताओ कि ये सारे फ़ोटोज़ भेजने के बाद आपके जीजू ना इतना टेंशन में थे, शादी के टेंशन में, कि वो अपने मोबाइल का पासवर्ड ही भूल गए और उसके बाद से हम लोगों का बात ही नहीं हो पाया। वो कब निकले, कब आए, कहाँ है, बिल्कुल मतलब बात ही नहीं हो पाया। मैं जब पार्लर जा रही थी सजने के लिए, तभी कुछ टाइम के लिए मैं मेरी ननद को फ़ोन की थी कि निकले कि नहीं, नहीं तो रिसेप्शन तक उनका फ़ोन ठीक नहीं था।
तो गाइज़ ये है हमारा घर, आप लोग ऑलरेडी देख चुके होंगे मेरी जो ब्लॉग में, फिर दिखा देती हूँ। ये अपने जो बनाया गया है ना चित्र, रिंकी वेड्स लिट्टू लिखा गया है, मतलब मैं मेरे हस्बैंड के नाम लिखा गया है। हमारे यहाँ पे ना आ, लिखा जाता है ऐसे शादी को, मतलब शुभ माना जाता है। और यहाँ पे एक बैनर बैनर लगाया गया है जिसमें कि हम दोनों है। और ये है हमारा तुलसी के पौधा। हमारे उड़ीसा में तुलसी के पौधा को सब लोग ऐसे सज धज के रखते हैं। और शुरू होता है हमारे मंदिर से। और मंदिर में कौन कौन सी भगवान है मैं आपको बोलती हूँ। ये है गणेश जी, ये है साईं बाबा, और ये हमारे जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा जो कि हमारे उड़ीसा में पुरी में है। आप लोगों को पता होगा शायद, क्योंकि इनको कौन नहीं जानता है। पूरा मतलब इंडिया, लंदन, इंग्लैंड, अमेरिका, सब जगह उनको जानते हैं। ये राधा कृष्ण है। पूरा हमारे उड़ीसा में ना जो भी काम शुभ कार्य होता है उससे पहले हमारे मंदिर का वीडियो बनाया जाता है, फिर से जाके कुछ शुरू किया जाता है। तो ये है लक्ष्मी माता, पूरा मंदिर। हमारा मंदिर भी कैसा लगा सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। और ये जा यहाँ पे रखा गया है शादी का सारा सामान जो कि पूजा के लिए पहले जाता है। मैं आगे आप लोगों को बताऊंगी कि कौन सी पूजा होता है। इसके बाद ना एक पूजा होता है जिससे कि भाभी, मेरी बड़ी भाभी या बड़ी बहन, इन दोनों में से कोई एक करता है, जो कि चुनरी में शादी में डालने वाली हूँ, वही चुनरी डाल के ही वो लोग जाते हैं भगवान के पास। और मेरी जो भी सोने का चीज़ है या पहनने का चीज़ है शादी में, वो सब लेके जाते हैं, उसको पूजा करके लेके आते हैं। और चलो मैं आगे आगे बताती हूँ आप लोग। इसमें भी सात या पाँच जन औरत जाते हैं पूजा के लिए। और आगे देख रहे हैं ये इसको सहाना ही बोलते हैं हमारे ओडिया में, जो कि शादी में बजाया जाता है, शुभ माना जाता है। और ये जो मंदिर है ये एक देवी के मंदिर है हमारे यहाँ पे। ये देवी को बहुत मानते हैं। जो भी शुभ कार्य होता है इनके पास आप पहले पूजा किया जाता है, फिर जाके जो भी किया जाता है। इनका नाम है चारी आखिया देवी, उनका चार आँखें। और ये देवी बहुत जीवित माना जाता है हमारे यहाँ। उनको कई लोग उनको रात में मतलब घोड़े में, काले घोड़े में मंदिर के ओर जाते हुए देखे हैं। और ये एक बूढ़ी औरत है जो कि उनको पूजा करते हैं बहुत काफ़ी टाइम से। और ये मेरी तो बड़ी भाभी खुद की नहीं है क्योंकि मेरा छोटा भाई है, तो इसीलिए बड़ी दीदी ही ये रस्म कर रही है। यहाँ पे सारा पूजा करा, मतलब मेरे जो भी सोने की चीज़ है वो सब भगवान के पास लगा के ले आएंगे। और इसमें ना एक रस्म ये होता है, इसमें एक कलश लेके मेरे दीदी आई थी, देखिए ये वाला कलश, इसमें पानी डाल के भगवान के पास से लाते हैं। और फिर घर के पास से सात जन के घर से कुछ कुछ पानी लाते हैं और वही पानी से हमारे जो haldi का रस्म होता है वही पानी से ही नहाया जाता है। तो ये शादी का सारा सामान जो कि भगवान के पास चढ़ाया जा रहा है। और ये सब लोग, ये मेरी बैंगलोर वाली दीदी, ये मेरी बड़ी दीदी, और ये सब लोग मेरे मौसी है, और हमारे घर में भाड़े में थे। और ये देखिए ये ला रहे हैं पानी मेरी दीदी, और लौट के आगे घर फिर होगा haldi के सेरेमनी। और यहाँ पे शुरू हो गया है मेरी haldi का रस्म, जो कि जो भी पानी है वो लेके आए थे ना वही पानी से ही नहाया जाता है। और यहाँ पे कुछ पान के पत्ता और गुआ से कुछ रस्म किया जाता है। और यहाँ पे मैं क्या बोल रही थी पता है, जो पानी वो लोग लेके आए थे ना मटके में, शायद वो मटका गंदा था या कुछ भी, भगवान का पानी ऐसा नहीं बोलना चाहिए, फिर भी मैं बता देती हूँ। वो पानी ना बहुत ही ज़्यादा गंदा सा स्मेल कर रहा था। वही मैं दीदी को बोल रही थी कि ऐसा क्यों स्मेल कर रहा है। तो फाइनली haldi का रस्म हो रहा है। यहाँ पे मेरी मौसी है, साइड में मेरी मम्मी है, बड़ी दीदी है और मेरी दूसरी वाली दीदी है। और साइड में जो ब्लैक कलर साड़ी में है वो हमारे घर में ऊपर के घर में रेंट में रह रहे थे। तो इसमें भी सात या पाँच जन का औरत की ज़रूरत पड़ता है, तो ये सब मिल के कर रहे हैं। और ये पानी का स्मेल बहुत ही गंदा था यार, पता नहीं मैं, और मेरे मेरी मूड भी नहीं था कि मेरी हेयर वॉश मैं ऑलरेडी सुबह नहाते टाइम कर चुकी थी और ये सब पानी डाल दिए और मेरे हेयर बहुत ही गंदा सा स्मेल कर रहा था, तो फिर से नहाना पड़ा मुझे अच्छे से, मतलब शैम्पू करके फिर से मैं नहाई थी। तो उसके बाद haldi का जो पिक्चर्स होगा ना haldi का असली वाले लुक में, तो आप लोग देखना मेरे हेयर कितना मतलब आ, बिल्कुल सूखे नहीं होंगे, पूरा मतलब गीला गीला होगा, वैसे टाइप का फ़ोटो है। ये वाला एक रस्म है ना, ये वाला रस्म में रस्म में चावल या जो तुअर की दाल ये सब रखते हैं। और जो पीठा रखे हैं ना वो उसका आरिसा पीठा बोलते हैं। ये सब रख के ना रसोई में ही, जो कि बड़ी दीदी या बड़ी भाभी करती है, तो मेरी यहाँ पे बड़ी दीदी कर रही है। और साइड में जो है वो मेरे बड़े पापा यानी मेरे पापा के बड़े भाई, उनके बहू हैं, तो वो भी तो मेरे भाभी हुए, वो दोनों मिलके ही यहाँ पे वो वाला रस्म कर रहे हैं। और ये वाला रस्म क्यों किया जाता है, ये वाला रस्म ना शादी के आठ दिन में ये जहाँ जो भी यहाँ पे रखा जाता है उसको खीर बना के घर में खाते हैं और दूसरों को भी देते हैं, ऐसा कहा जाता है। और यहाँ पे शुरू हो गया है मेरी haldi का असली वाला लुक। देख सकते हैं मेरी हेयर कितना मतलब गीला है, बिल्कुल सूखा ही नहीं है। ये रस्म के बाद ही सारा ज्वेलरी पहना जाता है, जैसे कि सोने का, और पैर में हम लोगों का शादी के बाद हर लड़की पहनती है पैर में जो रिंग होता है ना वो उसको झुंटिया बोलते हैं हमारे उड़िया में, वो सब पहनते हैं। पायल वगैरह, चूड़ा वगैरह सब सब यहाँ पे ही पहन लेते हैं। और उसके बाद कुछ मेरे फ़ोटोज़ होंगे haldi के लुक में। फिर मैं चली जाती हूँ पार्लर, और पार्लर में आके फिर जाती हूँ मैं डायरेक्ट। हमारे घर में हमारा फंक्शन नहीं हो रहा था, एक साइड में एक पैलेस था, मतलब शादी वादी होता है ना जो पैलेस, उसमें ही हमारा शादी हो रहा था। तो ये है मेरी haldi का पूरा लुक। ये वाला जो साड़ी मैं यहाँ पे पहनी हूँ ना, ये मामा जी के घर से आता है, तो मामा जी ये वाला साड़ी लेके आए थे। और ये जो चूड़ियाँ वगैरह ये सब मैं ख़रीदी थी। तो पूरा लुक कैसी दिख रही हूँ मैं आप लोग बताना, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मोटी थी, अभी पतली हो गई हूँ, मुझे पता है। ये वाला कमेंट को छोड़ के आप लोग और कुछ कमेंट करना प्लीज़, <laughs> अच्छी दिख रही हूँ कि नहीं, क्योंकि मैं मोटी थी मुझे पता है। और पता है एक बात, मतलब शादी के दिन पहले और ये रस्म के बाद मैं बोलती हूँ आपको, ये वाला रस्म ना मुझे बहुत वाला गंदा वाला रस्म लगा। ये वाला रस्म में ना आ, मतलब शादी से पहले लड़की अपने माँ बाप को जिंदा श्राद्ध दे देता है, तो श्राद्ध होता है ना वो दे देता है। तो ये वाला रस्म मुझे बिल्कुल पसंद नहीं था। फिर भी आ, पता नहीं ये वाला रस्म कौन मतलब निकाला है, अगर मुझे मिल जाएगा तो मैं बहुत ज़्यादा उसको पीटूंगी। ये कोई रस्म करता है क्या? माँ बाप होते होते ही उनको श्राद्ध दे देते हैं। अच्छा नहीं लगा ये रस्म रस्म मुझे। और पता है मैं बताने वाली थी ना आपको, मेरी Mehendi ना बिल्कुल भी पहले दिन लगाई थी, उस उसके बाद ही दिन ना बिल्कुल भी मेरी Mehendi अच्छा कलर नहीं आया था। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन बाद में ठीक हो गया, फिर कलर अच्छा सा आ गया। एंड ये है हमारा जहाँ पे फंक्शन हो रहा था वहाँ का सजावट कैसी लग रही है। और ये है स्टेज जहाँ पे मैं बैठूंगी, आप लोग पहले शॉर्ट वीडियो में देख चुके होंगे। और ये वाला गाड़ी में मैं आके पहुँच गई हूँ। मैं गई थी पार्लर मेकअप लेने के लिए और आ गई हूँ। और मुझे बोल रहे हैं कुछ पोज देने के लिए वीडियो और कैमरा के लिए, तो मैं यहाँ पे पोज दे रही हूँ। और साइड में है मेरी भैया जो कि मुझे रिसीव कर रहा है आके। और ये लहंगा इतना हेवी था ना, उसको संभालना बहुत मुश्किल था। इसके साथ इतना सारा ज्वेलरी आप लोग देख सकते हो, इतना सारा ज्वेलरी के साथ इतना हेवी लहंगा संभालना बिल्कुल मतलब। और साइड में ब्लू साड़ी में आप लोग देख सकते हैं, ये मेरी एम सी ए की दोस्त है जो कि पास में ही रह रही थी, उसका शादी हो चुकी थी तो उसके हस्बैंड के साथ वो पास ही रह रही थी। उसका नाम मामा है, कभी मिलाऊंगी अगर कभी उड़ीसा जाऊंगी वो उसको मिली तो ज़रूर मिलाऊंगी उसे। और वो ही सब मतलब मुझे क्या कुछ करना था उसके एक्सपीरियंस के वाइज वो मुझे बता रही थी। तो फाइनली मैं आ गई हूँ स्टेज पे हीरोइन बन के। कैसी लग रही हूँ बताना मुझे कमेंट सेक्शन में सब। और स्टेज का सजावट भी कैसा लग रहा है बताना। अभी टाइम है अटेंडिंग गेस्ट, और गेस्ट लोग आने लगे हैं। ये शाम हो गया है, शायद साढ़े सात आठ बज गए थे। मैं बहुत लेट हो गई थी पार्लर से आने के लिए। पापा बहुत बार कॉल करके बोल चुके थे लेट हो गए हो, लेट हो गए हो। फिर भी क्या करें, पार्लर के पार्लर में लेट हो ही जाता है। और यहाँ पे कुछ पोज दे के मैं फ़ोटो खींच रही हूँ और साथ ही साथ गेस्ट को अटेंड भी कर रही हूँ। और बहुत ज़्यादा मैं टेंशन में थी क्योंकि आपके जीजू लोग ना आ, मतलब जहाँ पे पहुँचना था उन लोगों को, मैं तो वैसे ही उनके साथ बात नहीं कर पा रही थी, उनका फ़ोन का पासवर्ड वो भूल गए थे। तो आ, वो उसी टेंशन में थी। वो लोग ना होटल उनके लिए बुक किया गया था, वो होटल में पहुंचने की बजाय घर में चले गए थे, तो वो एक पंगा हो गया था। मैं बाद में आपको लव स्टोरी वीडियो में बताऊंगी। ये मेरी दोस्त है, स्कूल की दोस्त, जिसके साथ मैं हमेशा कंपटीशन करती थी स्कूल में। और सारे गेस्ट है जो कि मैं अटेंड कर रही हूँ, बस कुछ रिलेटिव्स है, कुछ दोस्त थे, कुछ गेस्ट थे सब। और ये है मेरी दोस्त जो कि स्कूल में मैं कंपटीशन कर रही थी, उसके नाम है सोमालिसा। वो कभी फर्स्ट होती थी क्लास में, मैं कभी, तो वो आई थी मेरी दोस्त, मतलब यहाँ का मेरे घर के पास के दोस्त से वो एक ही आई थी। और मैं तो बहुत बाहर ही पड़ी हूँ, तो बाहर का दोस्त आने की मतलब पॉसिबल नहीं होगा। ये सारे गेस्ट ही बैठे थे और मैं सबको बुला बुला के फ़ोटो खींच रही हूँ, क्योंकि फ़ोटो खींचना वैसे ही मुझे पसंद है। और आ, मुझे ऐसा लगता है कि जो भी शादी में आते हैं उनका अगर फ़ोटो रखा जाए तो अच्छा होता है, एक मेमोरी बन जाता है कि ये आए थे, ये नहीं आए थे। साइड में मेरे दोस्त बैठ के यहाँ पे गिफ्ट्स का नोट डाउन कर रही थी। और ये देखो मेरे दीदी के बड़े बेटा, उसका भी दोस्त आया था, तो उसको लेके वो फ़ोटो खींच रहा है यहाँ पर। आ, उसका भी दोस्त को वो मतलब इनविटेशन दिया था, हम लोगों को पता ही नहीं था। जब वो आके बोला आंटी ये मेरे दोस्त है, ये मेरा दोस्त है, तो मैं बोली अच्छा ठीक है दोस्त है, मैं बहुत खुश हो गई थी। और ये सारे बड़े बड़े मतलब बॉयज़ लोग देख रहे हैं, ये सारे मेरे भैया का दोस्त है, मेरे से भी बड़े बड़े दिख रहे हैं, मेरे से छोटे होके भी। तो वो लोग हाँ आए सारे, उन मेरे भैया का बहुत सारे दोस्त आए थे। और ये सारे गेस्ट मेरे पापा की तरफ से है, सबको तो मैं मिला नहीं सकती। ये सारे दोस्त भी मेरे भैया का है, आ, उन उसका स्कूल का दोस्त, उसके कॉलेज का दोस्त, बहुत सारे दोस्तों उसका आए थे और अच्छे अच्छे गिफ्ट्स भी दिए थे सब लोग। और अभी बताऊंगी मेरी जो मतलब अंदर अंदर मैं क्या सोच रही थी। अंदर अंदर बहुत टेंशन में थी कि वो लोग जल्दी से आ जाए, बहुत टाइम हो गया था, दस ग्यारह ग्यारह बजे हम लोगों का मुहूर्त था, वो अभी तक दस बज चुका होगा, लेकिन वो लोग नहीं आए थे। तो मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में थी, खुश भी थी अंदर से कि शादी हो रहा है, और ये भी सोच रही थी कि सब कुछ अच्छा अच्छे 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 से हो जाए, क्योंकि हम लोगों का शादी होने में बहुत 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 ज़्यादा हम लोग मतलब झेले हैं पहले से।
तो मैं नहीं चाहती थी फिर और एक पंगा हो जाए और टेंशन लेने की बात हो जाए। और जो मैं सोच रही थी कि ऐसा ना हो, और हमेशा मेरे साथ ऐसे ही होता है, जो मैं सोचती हूँ प्लीज़ ऐसा ना हो, वही ही हो जाता है मेरे साथ। आगे बताऊँगी आप लोगों को। और ये सारे दोस्त हैं मेरे भैया का, वो फ़ोटो ले रहे हैं सब। और ये है मेरी बड़ी दीदी ब्लू साड़ी में, उसके दोस्त। और ये दोनों हमारे घर में पहले रेंट में रह रहे थे। ये ब्लू साड़ी में मेरी दीदी है, मेरी दोनों बहनें ही ब्लू ब्लू पहने थे, दोनों ब्लू ब्लू ड्रेस कोड बना दिए थे। और ये मेरे बड़े जीजू हैं साइड में जो रेड शर्ट में, उनके दोस्त लोग सब। और और यहाँ पे ले रहे हैं मेरे कुछ ब्यूटी शॉट्स जो कि पोज दे रहे थे वो कैमरा मैन, और मैं बहुत ही मुश्किल से पोज दे रही थी यार, मतलब अंदर से टेंशन में मतलब हंसी नहीं निकल रहा था। और वो कैमरा मैन बार बार बोल रहे थे हंसो यार, खुल के हंसो, फ़ोटो अच्छा नहीं आ रहा था। और टेंशन हो रहा था कि फ़ोटो नहीं अच्छा आएगा तो शादी तो एक ही बार करूँगी ना, फ़ोटो अच्छा नहीं आएगा तो बहुत बुरा होगा, तो हंस लेती थी, लेकिन इतना खुल के हंस भी नहीं पा रही थी, आप लोग देख सकते हैं। और पोज देने में तो बहुत ज़्यादा ही मतलब कष्ट हो रहा था, क्योंकि हमारा यहाँ और फाइनली हो गया है बारात आने का टाइम। जहाँ पे शादी हो रहा था ये बाहर का बाहर का नज़ारा है, सब लोग डांस कर रहे हैं। और आ, मेरे पास जो भी मेरे दोस्त लोग थे सब नीचे आ गए थे बारात को देखने के लिए, तो मैं अकेले ही ऊपर थी और ये सोच रही थी कि सा thank God बारात आ ही गया टाइम पे और सब कुछ अच्छे अच्छे हो जाए। फिर भी टेंशन अंदर था कि सब अच्छे अच्छे से हो जाए, आ, तो वही बस बैठ के सोच रही थी। और यहाँ पे सारे मेरे ससुराल के लोग डांस कर रहे हैं। और फाइनली आपके जीजू आ गए हैं और उन्हें ले आए हैं। ये वाला रस्म को हमारे उड़िया में बाटो बरुणी बोलते हैं। यहाँ पे ना जहाँ पे शादी हो रहा था उसके बाहर ही उन उनका एक पूजा किया जाता है, जिसमें कि मेरे भैया फर्स्ट कुछ रस्म होता है भैया का और फर्स्ट सेकंड कुछ रस्म होता है। और हमारे उड़िया में भी ये डिफरेंट डिफरेंट रस्म है सबका, हमारा ऐसे ही है। फर्स्ट भाई का कुछ पूजा होता है, फिर पापा कुछ पूजा करेंगे, ये सारे रस्म होने के बाद ही अंदर जाते हैं, तो इसको बाटो बरुणी बोलते हैं। और ये भी ये रस्म भी आप लोगों का है कि नहीं मुझे बताना। और यहाँ पे सारा पूजा हो रहा है शादी का, और मैं तो सारा रस्म नहीं जानती हूँ, फिर भी ये फर्स्ट हमारा ना ये होता है कि मेरे ऊपर जो भी जीजू मेरे हैं उनको पूजा किया जाता है और फिर ही पूजा मतलब शादी का कोई रस्म स्टार्ट होता है। उसको सोड़ा सॉरी सौड़ू वरुणी या समथिंग कुछ कहते हैं। और तो ये सब रस्म यहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे कन्यादान कर रहे हैं मेरे पापा। और फिर जाके सब आ, मतलब जैसे कि हमारे उड़िया में ना फेरा को ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, हमारा हाथों गुंठी बोलते हैं। यहाँ पे पड़ रहा है हमारा हाथों गुंठी, मतलब दोनों का हाथ को मिला के एक फूल से बांधा जाता है। और ये ये जो बांध के रखे हैं उसको खोलते हैं। छोटी बहन अगर होता तो वो खोलते हैं। और इसके इसे खोलने का भी एक गिफ्ट मिलता है जो कि जीजू की तरफ से होता है। मैं मेरे बड़ी बहन का खोल दी थी।
लेकिन मेरी तो छोटी बहन नहीं है, इसीलिए मेरी भाभी भी खोल सकते हैं। जो भाभी मैं बोली थी ना, मेरे भाई पापा के बड़े भाई के बहू, वो ही खोलेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पे कुछ डिस्कशन चल रहा था और बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो रहा था शादी में, ये मैं बाद में बताऊंगी डिटेल्स में, क्योंकि उनका थोड़ा सा कल्चर अलग अलग था, हमारा थोड़ा सा अलग था, क्योंकि सिक्स आवर का डिफरेंस है उनका घर हमारा घर, तो डिफरेंस होता ही है। तो वही को लेके कुछ प्रॉब्लम हुआ था, तो मैं इसीलिए थोड़े से टेंशन में थी, बिल्कुल भी हंस नहीं रही थी, आप लोग देख सकते हो। तो वो भाभी आ गए हैं और यहाँ पे वो ही खोल रहे हैं। ये खोलने के लिए कुछ गिफ्ट्स भी देते हैं, मतलब बॉयज़ के साइड में, मतलब जीजू के साइड में देते हैं, सॉरी आपके जीजू के साइड के लोग कुछ देते हैं गिफ्ट्स देते हैं, ये पैसा, ड्रेसेस वगैरह कुछ भी गिफ्ट्स। तो शादी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे कुछ कुछ रस्म होता है, तो सारा लोग बैठ के यहाँ पे देख रहे हैं। मुझे तो बहुत मतलब ज़्यादा टेंशन में थी, इसीलिए बिल्कुल भी हंस नहीं रही थी, बहुत ज़्यादा टेंशन में थी यार। और ये सोच रही थी कि कब शादी ख़त्म होगा, कब शादी ख़त्म होगा। और ये वाला रस्म भैया करते हैं आ, हमारा। वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो रहा था इसीलिए। और यहाँ पे ना ससुराल के साइड से एक नाम दिया जाता है अलग से नाम, जो कि मेरे हस्बैंड मेरे नाम रखे थे मामा, तो वो मुझे मामा बोलते हैं हमेशा। और सिंदूरदान का कार्यक्रम यहाँ पे ख़त्म हो गया है, माला भी अभी ये भी यहाँ पे डाल देंगे, फिर हो जाएगा फेरे का टाइम। और फेरे ना हमारे यहाँ पे फेरे, मतलब मेरे मायके के साइड में फेरे नहीं है, मेरे हस्बैंड के साइड में फेरे था, तो इसीलिए यहाँ पे फेरे हो रहे हैं। और ये हो रहा है समुदी मिलन, मतलब हमारे उड़िया में समुदी मिलन बोलते हैं, मतलब संबंधी जो होते हैं ना, मतलब बेटे की साइड में बेटा का जो शादी करा रहे हैं और मेरे पापा, उन दोनों का मिलन होता है। तो यहाँ पे वही हो रहा है वो वाला रस्म। यहाँ पे कुछ कुछ रस्म हो रहा है जो कि मुझे ज़्यादा पता नहीं है, जो भी हो रहा है मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। और यहाँ पे हो रहा है, बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे थे ये क्या है, तो ये बोलते हैं हमारे उड़िया में कौड़ी खेलो। इससे जो कौड़ी होता है ना, उसको हाथ में रखा जाता है और दोनों के अंदर खेल होता है, कौन खोल पाता है आगे। तो आपके जीजू के साथ मैं चीटिंग करके उनको हरा दी, जो भी हो, चीटिंग करूँ या ना करूँ मैं तो जीती हूँ। <laughs> तो यहाँ पे वो चल रहा है और मेरे हाथ में लग भी गया था उनका नाखून से। और लास्ट में क्या होता है, शादी के बाद ना सब लोग कुछ ना कुछ गिफ्ट्स देते हैं, तो उसको हमारे उड़िया में बंदाणो बोलते हैं। तो यहाँ पे सारे लोग वही कर रहे हैं, कुछ ना कुछ कोई ना कोई तो दे रहे हैं। लड़के के घर में बहू को देते हैं और लड़ लड़की के घर में ज्वाइं को देते हैं, मतलब दामाद को देते हैं। और यहाँ पे लास्ट में हो रहा है फेरे, उसके बाद हो जाएगा शादी कंप्लीट।
शादी कंप्लीट होने के बाद ये है लास्ट पिक उनका और मेरे। लास्ट में देख सकते हैं मैं सारी ज्वेलरी जो है ना उतार दी थी। इतना मतलब ठंडा का मौसम था फिर भी मतलब बहुत ज़्यादा मतलब खींच रहा था सब कुछ, तो मैं खोल दी थी। और अब टाइम हो गया है विदाई का, जो कि मुझे ना ये वाला रस्म के बारे में सोच के बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। कौन निकाला था ये वाला? आप लोगों को ऐसा लगता है कि नहीं, लड़की वहाँ पे मतलब एक ही जगह पे छोटे से बड़ा होता है, जब बड़ा होता है पापा और मम्मी के लिए कुछ करने के लिए हो जाता है, तभी उसको घर छोड़ के किसी और के घर जाना पड़ता है। बहुत मतलब दर्दनाक मोमेंट है और सब लड़की इसको फेस करते ही करते हैं। जब भी भी मैं ये वाला वीडियो देखती हूँ और ये सिचुएशन को देखती हूँ ना, बहुत ज़्यादा रो पड़ती हूँ। अभी भी देख रही हूँ कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। ये वाला रस्म सच में होता होना ही नहीं चाहिए था। लड़की पैदा होगी एक जगह, फिर बड़ा होने के बाद और एक जगह चल जाएगी, ये तो नाइंसाफ़ी हुई ना। तो पापा कितना रो रहे हैं, सब लोग कितना रो रहे हैं। मैं तो मेरी मतलब कंट्रोल ही नहीं कर पा रही थी। मन कर रहा था कि क्यों शादी की यार। आ, पापा को देख के ना बहुत ज़्यादा मतलब मन ख़राब हो रहा था कि अभी मैं घर छोड़ के चली जाऊंगी, फिर जाके कब टाइम मिलेगा आने के लिए। तो यहाँ ये रस्म हमारा चावल देते हैं हाथ में और ये चावल को छोड़ के घर में जाते हैं। इसको अंजुली चावल चावल बोलते हैं हमारे उड़िया में। तो इसके बाद ना लड़की पराया हो जाता है ऐसे बोलते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं सोचती हूँ लड़की पराया कैसे हो सकता है। वो जहाँ जन्म ली है, जिस पा, पापा मम्मी ने पापा मम्मी ने उसको छोटे से बड़ा किया है, वो उससे पराया कैसे हो सकता है। साइड में जो है मेरी दोस्त, मैं बोली थी मामा वही ही, और साड़ी इतना हेवी था वो कांजीवरम साड़ी की मैं खुद ही उसको बाहर संभाल नहीं पा रही थी, तो वो उठा उठा के पीछे आ रही थी। और मैं कितना ज़्यादा रो रही थी यार, मुझे जाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। ऐसे सोच रही थी बार बार, ऐसे ही मन में ख्याल आ रहा था क्यों शादी की, क्यों शादी की, ऐसे सोच रही थी। और हमारे यहाँ ना भैया या छोटी बहन ऐसे कुछ जाते हैं साथ में ससुराल जाते टाइम, तो इसीलिए मेरे भैया भी मेरे साथ गई गया था। यहाँ पे मेरे जेठ जी खड़े हैं, मेरे मम्मी उनको कुछ कुछ बोल रहे हैं।
तो ये हो गया हमारा शादी का लास्ट सिचुएशन, जो कि होता है बहुत दर्दनाक विदाई। ये वाला रस्म सच में नहीं होना चाहिए था। जो ये रस्म निकाली थी ना, अगर मुझे मिल जाए बहुत मार खाएगा मेरे से सच में। और फाइनली मैं जा रही हूँ ससुराल। फिर मिलूँगी आप लोगों को नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट टू वीडियो में, आफ्टर the विदाई, मतलब विदाई के बाद गृह प्रवेश और रिसेप्शन सब कुछ। तो stay tune for next video. और वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर एंड subscribe कर दो अगर नए हो मेरे चैनल में। Bye, take care all.